नमस्कार, टीव ब्रद कर्कुरेसर में आपका स्वागत है, हम आसा करते हैं, आप लग सब अच्छे हंगे, स्वस्थ हंगे और स्वरक्षित हंगे, आज हम बात करेंगे, टपिक है जपान के बारे में, आज है करोगे, आज उस टपिक में मैं आज बात करउनगा, यप एक्सपर्ट करता है, निक्रूट कर से बहुत सारे, सब्जेक्ट में हम बात करेंगे så Japan जो है Southeast Asian country है So Japan का एकनोमी है एक free market economy है developing country है one of richest country है So Japan जो है world का second richest second developing country है After America और Japan का जो purchasing power है fourth in the world यानि Japan का जो Jesus जोग है दुनिया का world का fourth purchasing power है हूँका और third GDP है हूँका और highly developed country है, highly technologically developed country है और जब second world war में जपान जब अमेरिका सहार गया उसके बाद उससे पहले जपनी, जपान का जो government जो manufacturing, export के अपर ध्यान नहीं दे रहा था उसके बाद war के बाद, second world war के बाद जपान का government जदा करके manufacturing के अपर ध्यान दिया तब से लेकर आज तक जपान ने काफी सारे product manufacturing किया, invent किया और worldwide दुनिया भर का product बनाया और manufacturing किया और export करते रहा और तब से आज तक जपान एकवान आफे richest country, highly technologically developed country in the world, America के बाद आईए इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आपको जपान से order मिलेगा export का order कैसे मिलेगा, जपान क्या-क्या product export करता है, क्या-क्या product manufacturing करता है, उसके बारे में बताऊंगा जपान का population है 12 crore 64 lakhs approximately population है, 12 crore 64 lakhs population है जपान में और करीब 28,000 Indians वहां काम कर रहे हैं, ज्यादा करकि उसमें 30% to 40% Indians, IT engineers, Japanese IT companies में काम कर रहे हैं काफी सारी लोग manufacturing में काम कर रहे हैं, काफी सारी लोग जो इंडियन restaurant बनाये हैं, उनका families में वहां रहेते हैं, food product भी production कर रहे हैं, food product का business कर रहे हैं, इंडियान्स लोग, इंडियान्स जपान में रहे रहे हैं, इंडियान रेस्टरंट खूल चुका है और इंडियान फूड जपान में काफी प्रसिद्ध रहे हैं, है । और यह उटों किने बात करें हैं जपान कमें टॉट dough ये उनका जपनाने अरका कॉरियार यह उनका जो मिलर इक्श्पोट तुरल इंपॉर्ड शेवाल निंशेया विड़ाओं में यजफश्पोरण il टोकियो तुकियों कि रट relat अब देख सकते हैं और नगया Port of Authority major port है जितने सारे आप देखे है reader screen में जितने सारे पॉर्ट से उसमें पांच पॉर्ट जो लिखा हुआ है major port से यह 5 पोर्ट है उनका major port से वाइक का तोक्यों का है नोगया का है Osaka होसाका है उनका तिन उसाका नौगया और टोक्यों मेजनव पुस्त्र संसरी दिष्ट है रलाइन येfert और इनदियास सी पॉट फि device आि आप देंग सकते हैं इतना पूट जपान में अभी आपको बताम है है प्र längए एरपॉर्ट शब जपान कि अ मिलें सार। से तौक्योंबधा और नोगया संट्रल जुपन अर्पूर्ट जुपन जापान का जुपने तो आठ इयरोट ऊप्षट जुपने इन्में टौ्प्यों का है ज्यूक्यों का दूर आरिवेवेदरों अपूर आप्होर्बधां गूकि ëजे परने चार पहलेजनर जाम They इन को आप कोब करोंखे आ जब आप का कोडेशन होगे यह इन बने इसे इंडिया को को कोई आप इनेशनल जपनका इन कोड सकते हैं रिपंड आप लॉकेटर नोटेड इन जप तो अभी बार आप को बताजियन मेंने दाष सी caval आप एयर पुर्य जपान, जब आप इंडिया ड्वारा बनाओगे को इसन बनाओगे तक जो प्रोड़क्त OUR तो आप सी पोर्ट का ध्यान क्यी आपका इंपोर्टर सर कह पर लोकेटेड ही अपकाु 1700 सो सिती में और कौन सा एयरपूर्ट पर जबान जाएगा आप इंडिया टू जपान का कोटेशन दे सकते हैं और कितने सारे एयरपूर्ट, एयरलाइन्स, कितने सारे एयर कार्गो कंपनीज और कितने सारे जो आपका कंपनीज जो एयर कार्गो कंपनीज और सी कार्गो कंपनीज कर सकते हैं, price, seaport.com, kogoport.com, India to Japan आप इस साइट में जाके kogoport.com में calculate कर सकते हैं, इंडिया का कोई भी port से, जपान का कोई भी seaport, आप calculate कर सकते हैं, इस अच्छा साइट है, kogoport.com, और इसमें आप container भी book कर सकते हैं, तो आप देख लिजे, कितने सारे airports, airlines, कितने सारे sea cargo, air cargo companies operating from India to Japan, ठीक है, so अभी बात करेंगे, आपको बताँगा, the list of products, Japan exports, Japan काफी सरे thousands of products, invent किया, production किया, manufacturing किया, और worldwide export किया, so इसमें से काफी सरे products, Japan ने export करता रहता है, तो कुछ product मैं आपको बता रहा हूँ, the list of products, Japan exports worldwide, so metal है, vehicle parts है, integrated circuits है, industrial pair, printing, printers है, machinery, large construction vehicle है, trucks है, refined petroleum है, video recording equipment है, low voltage protection equipment है, hot roller, iron, engine parts, rubber, tire, LCDs, इतने सारा आपको दिखा रहा हूँ, ये सब जपान ने बनाया है, बनाता रहता है, manufacturing किया, और worldwide export करता रहता है, तो list of products, Japan exports, आप देख लीजिए, so आपको मालूम पड़ेगा कि Japan क्या-क्या product in worldwide export करता है, कि काफी सालों से, करी 50 साल के उपर से, world war, second world, world war के बाद, Japan ने, Japan का engineer ने, काफी सारे product, बहुत सारे product को invent किया, बनाया, production किया, manufacturing किया, दुनिया और को export किया, और आज, Japan का economy इसलिए बहुत अच्छा है, उनका लोग rich है, उनके पास purchasing power है, काफी चीज जपान export करता है, काफी चीज raw materials, जपान import करता रहता है, ठीक है, अभी आपको बताऊंगा, मैं इंडिया और इंडिया का exporters, क्या-क्या product, जपान को export करते हैं, मैं आपको बताऊंगा, the list of products, इंडिया exports to Japan, so chemical है, elements, compounds, non-metallic, mineral, fish and fish preparation, seafood हो सकता है, metalliferous, oils, crafts, clothing accessories, iron, steel products है, textile yarn, fabrics and machinery, petroleum oils and oil, obtained from bitumen, minerals, ferro aloes, ferro manganese, turbo jets, turbo propels, gas turbine है, auto parts है, fish and seafood cotton yarn है, coconut, brazil nuts and cashew nuts, dry fruits fresh and dried, आप पूरी product में आपको दिखा रहा हूँ, आप देख लिजे स्क्रीन में, the list of products, इंडिया exports to Japan, so जितने सारे product में आपको दिखाया, स्क्रीन में, इन product को, मैंने इस video का description में एडिकर देता हूँ, आप पूरी product को copy paste कर लिजिए, कपी test करके, फिर आपको मालिम पड़ेगा कि क्या-क्या product इंडिया export करते है जपान, देखे, जपान एक highly developed country है, highly rich country है, world का second richest country मना जाता है, लोगों के पास और fourth largest purchasing power world है, यानि यापनीज के पास पैसा है, fourth largest purchasing power world का है, उनके पास पैसा है, पर्चेस कर सकते हैं, तो आप आपके कोई product जपान में जाके sell कर सकते हैं, अगर आप जाकर marketing, आपका marketing सही रहा, ठीक है, तो the list of product India exports, यानि इंडिया का exporters, क्या-क्या product export करते आ रहे हैं, मैं उसको इस screen में आपको दिखा दिया और इस video का description में भी add कर देता हूं, फिर आप description से, हमारे video का description से पभी test करके ले लिजिए, आपका computer में, share कर लिजिए, तारकि आपको मालूम पड़ेगा the list of product India exports, और Indian exporters exports to Japan, फिर उस हिसाब से आप तेयर हो जाईए कि आपको क्या-क्या product export करना पड़ेगा to Japan, ठीक है, अभी अगर आप एक नया exporter हो, आपको मालूम नहीं है, आप कहां से, इंडिया से, इंडिया का कौन से जगह से, कौन सी company से, आपको product source करना है, तो कुछ website से, इंडिया का top trade portal से, indiamart.com है, tradeindia.com है, और exporters india.com है, बहुत सरे अमारे इंडिया का trade portal से, उनका sites में, screen में दिखार, आप देख लिजे, इन sites को आप, इन trade portals को आप copy paste कर लिजे, आपका computer में save कर लिजे, हर site को login करके जाए, और उसमें search करिए, the manufacturers, traders, wholesalers of आपका product, आप क्या product भेजना चाहते हो, export करना चाहते हो, उस product को search करिए, in site में, तो आपको manufacturer मिल जाएंगे, trader, exporter मिल जाएंगे, ताकि आप उनको contact कर सके, कि आप इन product को export करना चाहते हैं, तो आपको price के बारे में, आपको मालू पर जाएगी, ठीके, अभी आपको बता रहा हूँ, the list of some best companies in Japan, जपान का कुछ best listed companies है, जो आप contact कर सकते हैं for export, the list of top companies in Japan, Toyota Motor से, Honda Motor से, Japan Post Holding, Nissan Motor, Nippon Telegraph and Telephone, Hitachi, Software Group, Sunny, JX, TG Holding, Aion, Tanasonic, Mitsubishi Corporation, Marubeni, Toyota 207 and Holding, Tokyo Electric Power, Nippon Steel, जिए देखिए, जितने सारे में दिखा हूँ, ये top companies in Japan, आप list कर लिजे, the list of top companies in Japan, तो कुछ companies, जितने सारे top companies को मैंने इस वीडियो का description में edit कर देता हूँ, तो आप description में जाके, आप search कर लिजे, कभी test कर लिजे, और Google में search कर ये, the top listed companies in Japan, तो आपको काफी सरे Japanese company मिलेगा, आप copy paste करके, गोगल में उनका, search करिए उनका website, जब आपको website मिलेगा, फिर आप उनको contactors page में जाके, email id, copy कर लिजे, या direct उनको email करिए, कि आप आपका product, उन company को भेजना चाहते है, एक्सपोर्ट करना चाहते है, तिको website में, आप product में, services में जाके देखोगे, इन companies क्या-क्या product services में deal कर रहे हैं, तो आपको समझ में आएगा थी, क्या-क्या product आप उन companies को expert कर सेखे, ये भी एक तरीका है, to get the export orders, अभी बताऊँगा, जपान में काफी सरे, yellow pages है, business directories है, English newspapers है, B2B trade portals है, इन जपान और classifieds website से, उन sites है, इन Japan का expert order मिल सकता है, सरदा list of trade portals, the list of yellow pages, the list of business directories of Japan, में आपको बता रहा है, सब कुछ, उनका yellow pages है, jyp.jp, उनका main site है, trade world asia, japan, wbcvc, japan, jes, sjn, jp, trade key.com, japan.trade key.com, jetro.go.jp, देख लीजे, इतने सरे website में दिखा रहा हूँ, यह हम का main site है, जपान में काफी सरे आपको बता दिया, B2B trade portals है, B2B trade portals है, yellow pages है, business directories है, English newspapers है, classified websites है, इतने website को मैंने आपको बताया, इन वीडियो में, हमारा वीडियो में description में edit कर लेता हूँ, आप copy paste कर लीजे, आपका computer में set करके रखिए, जपान export, हर site को आपका computer में login करिए, हर website में जाइए, लगिन करके जाइए, और हर website में आपका company को register करिए, as an Indian exporter, आपका company का product और services को add कर दीजे, उन site में, और आपका contact details set करिए, photos add करिए, prices set करिए, सब कुछ add कर लीजे, ताकि जपान में जब वहां का traders importers, exporters, wholesalers, malls लेगरा, वहां का individuals, search करेंगे computer में, या उनका yellow pages में search करेंगे, तो आपका company उनको दिखाई दे, फिर वह आपको order दे सकते हैं, एक बार आप list कर दोगे उन site में, तो काफी सालों तर आपका details, जपान का directories में, जपान का web में रह जाएगी, फिर आसान होगा आपको order पाने के लिए, और आसान होगा Japanese companies के लिए, जो इंडिया से कुछ import करना चाहते हैं, यह बहुत important है, जितने सारे sites को आपको दिखा दिया, मैंने यह बहुत important website से, हर site को, आपको, जपान आपका targeted country है, हर site में आपको, आपका company को list करना पड़ेगा, एक बार list करोगे तो आपका company जिंदे की बार या काफी सालों तो आपका company Japanese share में, Japanese directories में save रहेगी, फिर जपान से आपको order, export order, import order आपको मिलते रहेगा, वैसे ही, जपान का काफी सारे English newspaper मैंने एड कर दिया हूं, इस वीडियो में, आप description में ले लीजिए, और description में हमेशा Japanese English newspaper का जो business pages पढ आपको बता दिया, बहुत कुछ आपको बता दिया, वैसे ही, आपका website को बारें बता रहा हूं, आपका company का website को बड़ा बनाई है, जैसे कि आपका Amazon.com में, Alibaba.com में, TradeIndia.com में बड़ा site आपको बनाई है, लेकिन आपका ओ साइट से, उनका नाम बताया, यह multi vendor site है, लेकिन आपका website रहेगा, एक single vendor site है, जो आप अखेले और आपका company का staff लगिन करके आपका company का unlimited photos और product एड़ कर सके, ताकि worldwide जब importers, buyers, traders, search करेंगे और आपका website उनको मिलेगा, तो काफी सरे आपका product उनको मिल जाएगी, उनका product के बारें उनको मालूम पड़ेगा, आपका product services के बारें उनको मालूम पड़ेगा, photos देखेंगे, और उनका price भी उन आपको आपका जो product खरीच सके, फिर इमिडियेटली आप उनको आपका जो product का sample, product उनको भेज सकते हैं, फिर उनको अगर product पसंद आता है, price के हिसाब से और quality के हिसाब से, फिर ज्यादा से ज्यादा order वो आपके दिला सके, इसलिए आपका website को बढ़ा बनाईए, आपका contactors page आपका जो contact numbers, mobile numbers, WhatsApp, IMO, Zoom ID, सबको जैड कर दीजे, आपका website में और website को बढ़ा बनाईए, और आपका city में, आपका country, आपका city में, कोई भी digital marketing companies को contact करिये, जो आपको, आपका company को, आपका company और आपको website को worldwide market करे, या कोई भी टार्गेटिंग, टार्गेटेड कंट्री में मा जादे से जगा export order मिले, और आप email marketing भी कर सकते हैं, मैंने पहले काफी video बना चुके है, digital marketing के बारे में, email marketing के बारे में, उन हमारा पूराना वीडियो से, मैंने इस video का description में एड कर लेता हूँ, हमारे काफी सरे hundreds of video है, export के बारे में, आप हमारा video देखते रहिए, आपको बता चुका हूँ, हंड्रेट सब वीडियो में, आप हमारा video, क्यूब रोज कर्पूरेशन, यह YouTube में सर्ज करिए, तो आपको हमारा hundreds of video मिल जाएगी, आप हमारा video one by one देखिए, तो आपको मिलने मालूम पड़ेगा, कि how to export, आप कैसे export कर पा होगे इंडिया से, और आपको कैसे export का order मिलेगा, तो आसा करते हैं हमारा video आपको informative लगा, हमारा video को share करिए, like करिए, subscribe करिए, आपका friends के साथ, ताकि आगे का video का information आपको मिल जाए, तब तो के लिए में विदाय लेता हूँ, धेंक्यू, धन्यबाद और जैहीं झाल